आज में आपको एक ग्लोईंग सेरम बनाना दिखाऊंगी जोके बहुत ही एजी है ये एसज पर वास्टिर आप्लाइज करने के सथ ही साथ पर जुद, और ग्लोईंग से उनक जाहे इस तरहने का एक है ज्यादा ब्राइक, ग्लोई और चमकदार बनेगा. तो चलिए इस ग्लोव सेरम को बनाना शुरू करते हैं. एक बॉल लेजिए. ग्लोव सेरम बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए रोज वाटर. त्री टेबल स्पून रोज वाटर लेजिए. अब इसमें 1.5 टेबल स्पून अलवरा जेल, 1.5 टेबल स्पून ओलीव ओईल, 1.5 टेबल स्पून बीसरिंग, और 4 विटमिन E कैपसूल अड़ दीजिए. विटमिन E कैपसूल आपको मार्केट में किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा. विटमिन E कैपसूल स्पेट को ग्लो दिलाने में बहुत हेल्प करता है. अब इसे अच्छे तरेके से मिक्स कीजिए. ताकि इसकी कॉंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी हो जाए. तो अब आपका ग्लो सेरम बिल्कुल रेडी है. अब एक क्लीन एयर टाइट कॉंटेनर पे इस सेरम को स्टोर कीजिए. ये सेरम स्पेशली विंटर में बहुत ही बेनिफिस्टर है. क्यूंकि ये स्किन को ग्लो दिलाता है साथ ही स्किन को हाइटरेट और मॉस्टुराइज भी करता है. इस ग्लो सेरम को अपलाई करने का तरीका मैं आपको बता दू, फेंस, रात को आप मेकप रिमूप करने के बाद या फिर फेश को क्लीन करके इस सेरम को अपलाई कीजिए और दो मिनित तक मसाज कीजिए और सो जाएए. फिर दूसरे दिन सुभार नॉर्मल वाटर से फेस्ट को वाश्टर डीजिए इसे यूज करने से आपका स्किन बहुत ग्लोईंग बनेगी ऐसे वन गुटत करने से ये आप पर्ग समझ जाएंगे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अगर मेरे ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेल जरूर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब तर लीजिए ताके मेरे अगले और भी अच्छे अच्छे वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले सो सब्सक्राइब माइ चैनल, लाइक माइ वीडियो और स्टेए हेल्दी